तो बक्सर की लड़ाई दिलचस्प हो गई है क्योंकि एक निर्दलीय उम्मीदवार RamJiSingh कड़ी टक्कर दे रहे हैं। RamJiSingh मेरे साथ हैं। आप निर्दलीय हैं लेकिन युवा वर्ग आपके साथ खड़ा दिख रहा है, क्या करिश्मा है राम सिंह?
अभी तक यहाँ पे जाति और पार्टी देखकर वोटिंग हुई है। अभी तक बक्सर की जनता ने नेता का चुनाव नहीं किया है, केवल पार्टी और जाति का चुनाव किया है। इस बार पूरा युवा वर्ग, आप सर्वे कर सकते हैं, देख सकते हैं कि पूरे विधानसभा के युवा वर्ग पहली बार जातिवाद की दीवार को तोड़ने में हम लोग कामयाब हुए हैं। आप किसी भी जाति की बस्ती में जाइए, किसी भी पंचायत में जाइए, युवा वर्ग का एक ही नारा है। इस बार बक्सर एक नेता चुनने जा रहा है और यह जो वोटिंग होगी 28 तारीख को, यह पार्टी को देखकर नहीं बल्कि काम को देखकर होगी। जो बक्सर में सबसे ज्यादा संघर्ष किया है, बक्सर के लिए लाठी खाया है, बक्सर की जनता को बचाने के रात को हॉस्पिटल में व्यवस्था के लिए लड़ाई किया है, वैसा जनप्रतिनिधि अब बक्सर को मिलने वाला है।
तो बाकी प्रतिनिधियों से आप अलग हैं कैसे?
ये तो यहाँ की जनता बताएगी। कोई एक जनप्रतिनिधि, जितने राष्ट्रीय पार्टी के यहाँ पे उम्मीदवार घूम रहे हैं, बड़े बड़े पहलवान घूम रहे हैं, पहलवानी की बात कर रहे हैं, मैं उनसे यह आग्रह करता हूं कि अगर हिम्मत है तो केवल मेरे नज़र में नज़र मिला के वो कह दे कि जितना मैंने काम किया है विगत 10 सालों में उसके आधा भी काम वो किए हैं, और वो कह देंगे मैं चुनावी मैदान से बाहर आ जाऊंगा।
आपको लगता है कि जाति पाति में बटा हुआ समाज जाति के बंधन से बाहर निकलकर एक समाज सेवी क्या साथ देगा?
बिल्कुल, और देगा ही नहीं बल्कि बक्सर ने निर्णय कर लिया है। पहली बार कल पूर्वांचल में मेरी मोटरसाइकिल जुलूस हुई थी, किसी से मेरी बात नहीं हुई थी, केवल सोशल मीडिया पर मैंने डाला था और 250 की संख्या में युवा पहली बार एक प्रत्याशी यह बोल रहा है, मैंने लाइव आके बोला था कि 250 मोटरसाइकिल रैली में थे, लेकिन एक भी मोटरसाइकिल मैंने तेल अपने से नहीं भरवाया था। पहली बार रैलियों में ऐसे हो रहा है कि युवा जिस, जिस गांव में हम लोग जा रहे हैं और 10 मिनट पहले हम लोग सोशल मीडिया पे डाल रहे हैं और समझिए कि उस गांव के सैकड़ों युवा हमारे पीछे आ जा रहे हैं। यह कहीं ना कहीं एक बदलाव का बहुत बड़ा संकेत है।
बक्सर का बड़ा चुनावी मुद्दा क्या है?
बक्सर, अगर मैं समस्या बहुत है, समस्याएं इतनी हैं कि अभी तक कोई जनप्रतिनिधि ने कोई काम नहीं किया। इंडस्ट्रियल एरिया, औद्योगिक क्षेत्र में कई कारखाने बंद पड़े हैं शुरू से ही, पहले सैकड़ों कारखाने बंद पड़े हैं, लेकिन कोई जनप्रतिनिधि आज तक कारखाना कैसे शुरू हो इस पर तो चर्चा किया ही नहीं, वहाँ पे दौरा भी नहीं किया है। सदर हॉस्पिटल की व्यवस्था नग्न है, 2 साल से अल्ट्रासाउंड मशीन आके पड़ा हुआ है। हम लोग यहाँ से 40 लड़के, दुर्भाग्य है कि यहाँ का सांसद केंद्रीय केंद्र में स्वास्थ्य राज्य मंत्री है, वहाँ का कोई जनप्रतिनिधि अभी तक आवाज नहीं उठाया। दो यहाँ से मैं 40 लड़कों के ले जाकर दिल्ली के जंतर मंतर में मैंने धरना दिया कि अल्ट्रासाउंड शुरू हो जाए। हमारा जो वर्तमान विधायक है आज तक कभी हॉस्पिटल में निरीक्षण नहीं किया है। हमारे यहाँ कोई भी पार्टी के कोई भी नेता जन समस्याओं पर बात नहीं करते हैं। गाँव में जाते हैं वोट मांगने, लेकिन वो जाति की बात करते हैं, पार्टी की बात करते हैं, अपने शीर्ष नेताओं की बात करते हैं। लेकिन हम लोग एक ऐसे प्रत्याशी हैं कि अपने काम पे बात करते हैं कि अगर हम लोग ऐसा काम किए हैं सो सबसे ज़्यादा संघर्ष किए हैं तो आप मुझे मत दीजिए। या हम लोग गांव में ये कह रहे हैं कि सबसे ज़्यादा जो बक्सर के लिए संघर्ष किया है, रात के बारह बजे भी जाके हॉस्पिटल की व्यवस्था, जब लोग मरते हैं तो वहाँ पे व्यवस्था के लिए लड़ता है, वैसा जो प्रत्याशी है आप चुनाव जिता दीजिए।
आपकी लड़ाई किससे है, मुकाबला किससे?
युवाओं का मुकाबला किसी से नहीं है। मैं सारी बड़ी पार्टियों से जो समीकरण बैठा रहे हैं,
नहीं, यहाँ BJP का उम्मीदवार है, कांग्रेस का उम्मीदवार है, आपका मुकाबला किससे है, कांग्रेस के प्रत्याशी से या BJP के प्रत्याशी से?
मुकाबला यहाँ पे BJP को तो हटाइए, आप तो सर्वे कर रहे होंगे, आपको पता चल गया होगा। यहाँ पे जो दो नंबर पे रहेगी वो पार्टी, मुझे लग रहा है कि कहीं ना कहीं जो वर्तमान अभी हैं वो दो नंबर पे रह सकते हैं। ये जो लड़ाई हो रही है वो दो नंबर के लिए हो रही है। एक नंबर का चुनाव हो चुका है, केवल रिजल्ट आना बाकी है, दिलो दिल का रिजल्ट आ चुका है।
क्या इतना धूप में मेहनत कर रहे हैं इनके लिए, लगता है जीतेंगे?
जी जी क्यों नहीं, एक नेता जो बड़ी बड़ी शीर्ष शीर्ष पार्टियां है, उनके जो नेता है, प्रतिनिधि है, वो करोड़ों करोड़ रुपया लेकर नॉमिनेशन के अंतिम दिन तक पटना और दिल्ली का चक्कर लगा रहे थे। तो आप समझ सकते हैं जो नेता चुनाव में चार करोड़ आठ करोड़ लगाएंगे वो जनता का सेवा करेंगे या आठ करोड़ के जगह अस्सी करोड़ बनाएंगे। ये जनता आप समझ चुकी है और जन बक्सर की पूरी जनता, केवल युवा ही नहीं, बूढ़े बुजुर्ग भी रामजी भैया के साथ है और जनता निर्णय ले चुका है।
आपका जो प्रतिनिधि है, जो नेता है, उसकी जेब तो खाली है, इसके साथ घूमने से क्या मिलेगा?
बहुत सारे लोग हैं जो इनको सपोर्ट कर रहे हैं, मैं भी सपोर्ट कर रहा हूं इनको। आप पूछ सकते हैं इनसे कितना समर्थन मिल रहा है हमें, आर्थिक रूप से हर हर तरह से सपोर्ट मिल रहा है। कहीं
यानी लड़ाई सब लोग मिलकर लड़ रहे हैं।
जी जी जी।
हम
क्या राम जी, जेब तो खाली है, चुनाव मैदान में उतरे हैं, करोड़पति उम्मीदवार हैं, करोड़ों खर्च कर रहे हैं, कैसे लड़ाई लड़िएगा?
शुरू में दो महीना पहले हम लोग जब गांव का दौरा कर रहे थे तो मोटरसाइकिल से दौरा कर रहे थे, हम लोग पास फोर व्हीलर नहीं है। लेकिन बक्सर की जनता आज तक कोई भी काम मेरा रुका नहीं है। देख सकते हैं कि अब मैं दो दो गाड़ी से, लोग अपने से आके तन मन धन से आज आपकी साथ साथ गाड़ियां चल रही हैं और लोग पैसा भी हम लोग एक बार आग्रह किए हैं। और जो बक्सर के लोग हैं जो बाहर जॉब करते हैं, जिनसे मैं मिला नहीं हूँ, ऐसी महिलाएं जो शिक्षिका हैं जो आज तक हम लोग मिले नहीं है, बाहर से वो लोग लगातार हमारे अकाउंट में पैसा दे रहे हैं, आके हमारे कार्यालय पे घर पे आर्थिक मदद कर रहे हैं, हम लोग को मांगना नहीं पड़ रहा है।
व्यापारी समाज यहाँ बहुत ही महत्वपूर्ण भूमिका निभाता है, वो क्यों आपका समर्थन करेगा, जरा कारण बता दीजिए।
ऐसा तो चर्चा है कि हमको व्यवसायी समाज ही चुनाव मैदान में लड़ाया है, ऐसे ही चर्चाएं हैं। तो मैं स्पष्ट कर दूं कि अभी तक कभी भी व्यवसायी के साथ कोई समस्या आती है, व्यवसायी के साथ कोई लूटपाट होता है, कोई हत्या होती है, तो सिर्फ मैं हूं जो थाने पे जाके घेरता हूं, लाठी खाता हूं, एफ आई आर सहता हूं। कोई पार्टी के नेता यहाँ पे व्यवसायियों के लिए आवाज़ नहीं उठाते। यही कारण है कि पूरा बक्सर आज सर्वे कर लीजिए, पूरा बक्सर देखिए किसके साथ है।
और जहां तक पैसे की बात है, हाँ हम लोग गरीब जरूर हैं, कमजोर जरूर हैं, लेकिन पैसे के अभाव में हमारा अभियान रुकने वाला नहीं है।
तो गांधी जी ने भी लोटा लंगोटा के साथ आंदोलन की शुरुआत की थी, अब पूरे देश ने उनको माथे पर बिठा लिया था। अब देखना यह है कि रामजी सिंह जो बिल्कुल गांधी की तरह लोटा और लंगोटा लेकर मैदान में लड़ाई लड़ता रहता है, बक्सर की जनता किस हद तक इसका साथ देती है। अगर ये कामयाब हो गए तो इन कामयाबी इनकी नहीं होगी, बल्कि बिहार की राजनीति में एक नया आयाम मिलेगा। इस वीडियो को ज़्यादा से ज़्यादा लोगों के साथ शेयर करिए। अगर आपने अब तक हमारा चैनल सब्सक्राइब नहीं किया है तो कर लीजिए। आपका सहयोग समर्थन सिटी पोस्ट की टीम के लिए बहुत मायने रखता है।